जब इस मूवी का मैंने ट्रेलर देखा था तो इस मूवी को देखने की इच्छा वहां पर हो गई थी, लेकिन जब ये मूवी रिलीज हुई तो भारत के अंदर लॉकडाउन चल रहा था, जिसकी वजह से थिएटर्स बंद थे और मूवी देख नहीं पाए। लेकिन बाकी के देशों में ये मूवी रिलीज हुई थी और वहां पर जब मैंने इसका आईएमडीबी के ऊपर इसकी रेटिंग जाना, लोगों ने इसका जब रिव्यू देखा तो काफी ज्यादा लोगों ने इसकी प्रशंसा कर रखी थी, तो और ज्यादा क्यूरियोसिटी हो गई यार इस मूवी को तो देखना ही बनता है। बट हम कर भी क्या सकते थे, जब तक किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर यह मूवी ना आती तब तक देखने का कोई रास्ता भी नहीं था। तो इंतजार किया और अब कह सकते हैं कि इंतजार खत्म हुआ और ये मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आती है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे Wrath of Man मूवी के बारे में। इसको हिंदी में कन्वर्ट करें तो आदमी का क्रोध, मतलब वास्तव में आदमी का क्रोध इसमें अंदर दिखाया जाता है। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास है। और अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। एक व्यक्ति जो हमें शुरुआत में दिखाई देता है जिसका नाम होता है एच, वह इस वैसे इसका दूसरा भी नाम होता है, खैर वो मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, काफी लंबा नाम है, वो मुझसे प्रोनाउंसिएट नहीं हो पाएगा, और एच मेरे लिए सही है, वैसे एच नाम होता है इसके अंदर। तो ये एच जो है वो एक कंपनी के अंदर जाता है एक जॉब के लिए, और इसको एक जॉब मिलती है जिसके अंदर क्या होता है, वो कंपनी पैसों की रखवाली के लिए या फिर एक बैंक से पैसा लेकर दूसरे बैंक में जमा करवाने जाती है, और इसमें यहां पर एक बॉडीगार्ड के तौर पे या पैसों के रक्षक के तौर पे इसको ट्रक में बिठाया जाता है कि भैया पैसे चोरी मत होने दियो, तो इसका ये काम होता है। लेकिन धीरे धीरे जब मूवी आगे बढ़ती है तो इसको बताया जाता है कि मतलब इसमें भी पता चलता है कि ये इंसान एक्चुअल में पैसों की रक्षा करने नहीं आया है, ये कुछ और चाहता है, ये किसी को ढूंढ रहा है। अब वो किसको ढूंढ रहा है, क्यों ढूंढ रहा है, ये सारी बातें जब आप मूवी देखोगे तभी पता चलेगा। वैसे एक एडवाइस मैं यहां देना चाहूंगा कि आप अगर इस मूवी को देखने की सोच ही रहे हो तो इसका ट्रेलर मत ही देखो और इसके बारे में कम ही जानो, क्योंकि यार मूवी जितनी, इस मूवी के बारे में आप जितना कम जानोगे तो आपको देखने में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है और सच में काफी इंटरेस्टिंग मूवी है। तो ये तो हुआ इस मूवी के बारे में, इसकी कहानी के बारे में चर्चा, क्योंकि इससे भी ज्यादा मैंने कुछ बताया ना तो आप लोगों को स्पॉइलर मिल जाएगा और मुझे देखो गाली खाने का कोई शौक नहीं है। अब बात करें कि मूवी कितनी ज्यादा इंटरेस्टिंग है और कितने इसके अंदर नेगेटिव पॉइंट है उनकी, तो देखो इंटरेस्टिंग के तौर पर तो हमें जैसे कि एच का करेक्टर दिखाया जाता है तो शुरुआत में जैसे एच का इंट्रोडक्शन हो रहा है, हमें पता चलता है कि यार ये क्या कर रहा है, तो वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है। जैसे इसकी एक्शन दिखाए गए हैं वो बड़ा मजा आता है। जैसे एच का एक एक्शन सीन, मतलब इसमें बहुत सारे सीन हैं, जैसे जैसे ये आगे बढ़ रही है, इसको इसके ट्रक को लूटने के लिए कोई आते हैं और ये ट्रक को बचाने के लिए भाई साहब जैसे उनके ऊपर टूट पड़ता है, तब इसका असली चेहरा सामने आता है कि भाई ये सिंपल बंदा नहीं है, इसने बहुत कुछ अपने अंदर छुपा रखा है। तो वो देखकर काफी मजा आया। और जब जब इस मूवी की एंडिंग होती है तो देखो यार एंडिंग में मतलब ये कह सकते हैं कि इसके नेगेटिव पॉइंट ही कहूंगा मैं उस चीज को, तो जैसा इसके अपोजिट में जैसा होना चाहिए ना कि एक विलन या फिर एक जिसको मेन गुंडा जिसको ये ढूंढ रहा है या फिर जो भी है, तो वहां पर वो मुझे लगा कि यार काफी दमदार होगा, बहुत बड़े तरीके से दिखाएंगे, लेकिन नहीं, उसको बहुत सिंपल वे में दिखाया गया है। तो वहां मुझे थोड़ी कमी लगी कि यार एटलीस्ट जिसके पीछे ये पड़ा है, जितना ये दिखाया जा रहा है, इतना सीरियसनेस, जितनी पेशेंस इस इंसान ने दिखाई है, एटलीस्ट उस इंसान को काफी ज्यादा मतलब प्रायोरिटी तो दो यार, उसको थोड़ा खूंखार दिखाते, लेकिन नहीं, इतना नहीं दिखाया, तो वहां मुझे इसकी नेगेटिव पॉइंट लगी। बाकी ओवरऑल मूवी काफी इंटरेस्टिंग है, आपको मजा आएगा शुरुआत से लेकर इसकी कहानी को जानने में, यार ये क्यों ढूंढ रहा है। लेकिन एक और चीज, आप एंडिंग जब इसकी होगी इस मूवी की, कहीं ना कहीं आपको लगेगा यार ये मूवी की कहानी इस मूवी से तो नहीं मिलती है। एक मूवी का आप डेफिनेटली, मेरे दिमाग में तो उस मूवी का नाम आ गया ना कि यार ये कहीं ना कहीं उस मूवी की कहानी जैसी है या फिर उससे थोड़ी बहुत ये मेल खाती है। मैं उसका भी नाम नहीं लूंगा वरना आप लोगों को हिंट मिल जाएगा और फिर से मुझे गालियां पड़ने लग जाएंगी। क्या ओवरऑल मूवी इंटरेस्टिंग है, एक्शन काफी अच्छे हैं, एच का करेक्टर काफी बढ़िया है, एक डार्क सी चीज आपको देखने को मिलेगी, जैसे ये इंसान जिस तरीके से ढूंढने से निकला है, जैसे शिकार करने को निकला है, वो देखने में बहुत मजा आता है। बहुत बढ़िया लगा मुझे इस मूवी को देखकर और जैसी उम्मीदें मैं लेकर बैठा था मेरी तो उम्मीदें पूरी हुई हैं। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर जाकर आप इसको देख सकते हैं। बहुत बढ़िया मूवी है, दो घंटे कब बीत जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। सच में एक इस टाइम के मतलब कि 2021 के अंदर ये मूवी आई थी और उस दौरान भी इस तरीके की मूवी बनाना और उसको इतने बढ़िया लेवल पर रिप्रेजेंट करना काबिल तारीफ है, मतलब बहुत अच्छी है। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।